हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है Tanya fashion art YouTube channel पर। मैं दीपिका कुशवाहा आज आपको side bag बनाना बताऊंगी। ये आप अपने बच्चों के लिए बना सकते हो। तो इसमें देखो मैंने फॉर्म सीट का यूज़ किया है और पीछे तो आप कोई पुराना भी कपड़ा यूज़ कर सकते हो। इसमें मैंने सिलाइयाँ लगा के रेडी कर लिया है पीस को। अब इसकी मैं आपको लंबाई और चौड़ाई बता दूंगी। तो इसकी चौड़ाई है नौ इंची की और पीस की लंबाई है अठारह इंची की। तो इस तरीके से हमें पीस को रेडी रखना है। इसको हम साइड से रख देंगे। इसके पॉकेट के लिए देखो मैंने एक कपड़ा तैयार किया है, इसमें मैंने पेस्टिंग चिपकाई है बीच में। अब इसकी भी मैं आपको लंबाई और चौड़ाई बता दूंगी पीस की। छः इंची की चौड़ाई है, छः इंची की लंबाई है। ये छः बाई छः का पीस है। अब यहाँ पे हमें एक चेन डालनी है तो उसका निशान लगाऊंगी एक इंची पे। तो ये देखो निशान मैंने लगा लिया है। इस तरीके से निशान को हमें सीधा लगा देना है। अब जैसे मैंने निशान लगाया है वैसे इसकी अब मैं कटिंग कर दूंगी। तो कटिंग मैंने कर ली है। इसी के बराबर की हमें चैन चाहिए। तो ये देखो इसकी नाप के मैं इसकी कटिंग कर लूँगी चैन की। तो इसके बराबर मैंने चैन ले ली है। अब इसमें हमें अटैच करनी है पॉकेट में। तो ये देखो चैन मैंने अटैच कर ली है। अब हमें टॉप सिलाई लगा देनी है। टॉप सिलाई मैंने लगा ली है। अब जो पीस हमने कटिंग किया था इसको भी अटैच कर देंगे इसी में। तो ये देखो ये भी अटैच कर दिया है। इस पर भी हम टॉप सिलाई लगा देंगे अब। तो टॉप सिलाई हमने लगा दी है। अब इसमें हमें लॉक डालना है। तो लॉक मैंने डाल लिया है। अब ये दूसरा पीस भी इसी के बराबर था, तो इसे देखो इस तरीके से रखना है और तीन साइड से हमें सिलाई लगानी है। तो आपको सिलाई में लगा के दिखा रही हूँ। तो ये देखो तीनों साइड पे हमने सिलाई लगा ली है। अब इसे हमें सीधा कर लेना है। ये हमारी पॉकेट बन के रेडी हो चुकी है। और ये कॉर्नर भी आपको कटिंग कर लेने हैं। तो ये देखो पॉकेट भी मैंने सीधी कर ली है। इसे हम साइड से रख देंगे। अब इस वाले बड़े वाले पीस पे निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे मैं निशान लगा रही हूँ सात इंची पे। ये सात इंची का हमें पीस कटिंग करना है इसमें से। तो निशान मैंने लगा दिए हैं। अब इस निशान से हम दो, दो दूसरा भी निशान लगाएंगे दूसरी साइड भी। ये निशान भी मैं सात इंची पे ही लगा रही हूँ।
तो ये दोनों साइड में निशान लगा लिए हैं। पहले हम एक साइड का निशान कटिंग करेंगे। तो ये देखो मैंने कटिंग कर लिया है। अब इस वाले बीच में से देखो सेंटर मैंने निकालना है, तो निशान लगा लिया है मैंने बीच में। अब जो हमने पॉकेट तैयार की थी इसको भी हम बीचा बीच के सेंटर का निशान लगा लेंगे। तो दोनों निशानों को इस तरीके से हमें मिला देना है। बीच में पॉकेट रख दी है मैंने। अब इस पर हमें सिलाई लगा लेनी है। तो सिलाई मैंने लगा ली है। अब इसमें हमें चेन अटैच करनी है, तो इसी के बराबर की मैं चेन ले लूँगी। तो चेन को हमें इस तरीके से रखना है और सिलाई लगानी है। तो ये देखो सिलाई मैंने लगा ली है। अब हमें टॉप सिलाई लगा देनी है। तो टॉप सिलाई भी मैंने लगा ली है। अब जो पीस में से हमने कटिंग किया था उसमें अटैच कर देंगे इस पीस को। तो इस पर मैं सिलाई लगा रही हूँ। इसका तरीका जो है बहुत सिंपल है, आप बना के भी देखना। अब इस पर भी हम टॉप सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखो टॉप सिलाई इस पर भी मैंने लगा ली है। अब इसमें हमें लॉक डाल लेना है। तो लॉक मैंने डाल लिया है। अब दूसरी साइड भी हमें चैन ऐसे ही अटैच करनी है, इसकी भी हम कटिंग कर लेंगे। तो कटिंग मैंने कर ली है और चैन भी ले ली है, इस पर हमें सिलाई लगा लेनी है सेम तरीके से ही। तो ये देखो तैयार कर लिया है, लॉक भी मैंने डाल लिया है। अब पॉकेट बनाने के लिए मैंने इसी के बराबर का कपड़ा लिया है, ये देखो इस तरीके से, और चारों ओर से हमें सिलाई लगा देनी है। चारों ओर से मैंने सिलाई लगा ली है। तो ये देखो जो चैन वाला हिस्सा है आपको मैं दिखा दे रही हूँ, यहाँ पे हमें सिलाई लगानी है अलग अलग पॉकेट करने के लिए। तो ये देखो आपको सिलाई लगा के दिखा रही हूँ मैं। तो सिलाई मैंने लगा ली है। अब ये पॉकेट हमारी दोनों अलग अलग हो चुकी हैं। अब इसके लिए मैंने तनी तैयार की थी, देखो ये आपको मैं दिखा दे रही हूँ। अब इसकी लंबाई और चौड़ाई मैं आपको बता दूँगी, एक इंची की चौड़ाई है। अब मैं लंबाई नाप रही हूँ तो साठ इंची की इसकी लंबाई है। अब ये अटैच कैसे करनी है वो मैं आपको बता दूंगी। इस तरीके से हमें बिल्कुल बराबर पर रखना है और बीच में निशान लगा देना है। ये देखो बीच वाले सेंटर पर मैं निशान लगा रही हूँ। अब ये देखो हमें बीच में रखनी है इस तरीके से दोनों साइड पे, और यहाँ पे सिलाई लगा देनी है हमको। तो सिलाई मैंने लगा ली है दोनों साइड पे। अब ये हमें इस तरीके से फोल्ड कर देना है। ये देखो मैंने उल्टा फोल्ड कर लिया है। यहाँ पे हमें दोनों साइड से सिलाई लगा लेनी है। नीचे की साइड अभी खुला रखना है हमको।
तो ये मैं आपको सिलाई लगा के दिखा रही हूँ। दोनों साइड देखो सिलाई मैंने लगा ली है। अब जो नीचे की साइड खुली रखी है हमने, वहाँ से हम सीधा करेंगे। तो ये देखो मैंने side bag सीधा कर लिया है। अब यहाँ पे जो नीचे की साइड हमारी खुली है, वहाँ पे हमें एक पट्टी चाहिए कपड़े की। तो पहले हम सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखो पहले तो मैंने सिलाई लगा दी थी, अब मैंने पट्टी ले ली है कपड़े की। इस तरीके से रखना है और ये दोनों कॉर्नर हमें ऐसे मोड़ देने हैं और सिलाई लगानी है। तो ये देखो सिलाई मैंने लगा दी है, अब इसे हमें ऊपर की साइड को फोल्ड करना है। तो हमारी पाइपिंग बन के रेडी हो जाएगी। तो ये देखो सिलाई मैंने लगा ली है, हमारी पाइपिंग भी अटैच हो चुकी है, बन चुका है हमारा side bag. और देखो मैं आपको दिखा रही हूँ कितना अच्छा बना है, आप बच्चों की ड्रेस की मैचिंग का भी बना सकते हो। तो देखो पॉकेट भी काफ़ी अच्छी है। ये देखो छोटी वाली पॉकेट भी हमारी काफ़ी अच्छी बनी है। और देखो मैंने आपको तीनों पॉकेट दिखा दी हैं। इस तरीके से आप side bag बना सकते हो। तो आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें। Thank you.